Gujarat चुनाव को लेकर यहाँ की जनता में कोई उत्साह पहले से नहीं था। जब से चुनाव डिक्लेयर हुआ तब से देखिए निरुत्साह का वातावरण है, वो मुझे लगा कि लोगों में है। तो शायद लोगों में ये भावना नहीं है कि एक पार्टी जो है काफ़ी सालों से शासन कर रही है, उसको लगातार हम वापस चुनाव जिता कर ले आए, ये एक जो जज्बा है वो भी नहीं है, या फिर वो भी नहीं है कि इतने साल बहुत हो चुका, अब नया परिवर्तन चाहिए, कुछ और पार्टी आए और हमको नई दिशा में ले जाए। तो ये वाला भी जो एक एंथुजियाज्म होता है, जो उत्साह है, वो भी नहीं है। तो इस पूरी चीज़ों में मैं देखता हूँ कि मिला जुला जो रहा उसको लेकर थोड़ा ल्यूकवार्म रिस्पॉन्स जो बोलते हैं हम लोग, वो मिला, और इस वजह से चुनाव में जो मतदान की प्रतिशत जो है वो कुछ गिरी है।
सवाल नंबर दो ये कि त्रिकोणीय चुनाव के बावजूद पहले चरण में मतदान क्यों बढ़ा नहीं?
अगर आम आदमी पार्टी स्ट्रांग होती और एक एंटी इनकम्बेंसी की फीलिंग होती तो वोट शेयर बढ़ता, लेकिन आम आदमी पार्टी जो थी वो सौराष्ट्र में ऐसा कुछ करिश्मा नहीं कर बताई। वोटर क्यों बाहर निकलेगा? अगर भारतीय जनता पार्टी को हराना है तो वोटर बाहर निकलेगा, anti incumbency anti establishment feeling है तो वोटर बाहर निकलेगा। वहां पर वोटर्स को रियलाइज हुआ कि कुछ करने से फायदा नहीं है, क्योंकि उदाहरण के रूप में देख लीजिए विजय भाई रूपाणी की कॉन्स्टिट्यूंसी जहां से गवर्नर वजुभाई वाला चुनाव जीतते थे, वहां से नरेंद्र मोदी ने अपना पॉलिटिकल डेब्यू स्टार्ट किया था। उस कॉन्स्टिट्यूंसी में टेन परसेंट वोटिंग कम है, लेकिन उसके बगल वाली सीट जहां ट्रायंगुलर फाइट है तो वहां वोट शेयर जो है वो करीब पांच से सात परसेंट ज्यादा है।
सवाल नंबर तीन ये है कि 2017 में वोटिंग घटी तो बीजेपी की सीट घट गई थी। 2022 में पहले चरण में वोटिंग घटने से क्या कोई नुकसान हो सकता है?
सत्रह में ये था कि पाटीदार जो है सीट्स, ऐसी कुछ छत्तीस सीट्स है सौराष्ट्र और कच्छ की मिला के, उसमें ये मुद्दा था कि उनका एक साइक बन गया था कि उनको ये रूलिंग पार्टी है उसको वापस नहीं लाना है, तो वो एक जज्बा था। लेकिन कहीं शहरी जो इलाके हैं वहाँ से बीजेपी ने रिकवर करके अपनी सत्ता हासिल तो कर ली निन्यानवे सीट लेकर, लेकिन वो जो जज्बा था सौराष्ट्र में पाटीदारों में स्पेशली मैं कहूँ तो, फिर कुछ दलित इलाके थे वहाँ पर ऊना के फ्लॉगिंग इंसिडेंट की वजह से वहाँ पे भी नाराज़गी थी। जो कोस्टल बेल्ट है सौराष्ट्र का, जहाँ पर कोली जो यहाँ के मछुआरे कम्युनिटी है, उनके भी बहुत सारे प्रश्न थे, डीजल के दाम को लेकर कुछ इश्यूज थे सरकार के साथ में, तो वो भी काफ़ी नेगेटिव नैरेटिव वहाँ उस वक्त चला था। तो उन्होंने कुछ ऐसा साइक अपनाया था, साइकोलॉजी डेवलप किया था कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट या फिर एंटी इनकम्बेंसी वाला जो था वो बना हुआ था मूड, तो सरकार के खिलाफ में मतदान किया जाए, मतलब बीजेपी के खिलाफ में। वो इस बार इतना इंटेंस नहीं है, तो उस वजह से जो वो जज्बा था कि इस सरकार को बाहर निकालना है, किसी नई पार्टी को मौका देना है, वो वाला मुद्दा इस बार गैर मौजूद रहा।
पहले चरण के मतदान में जो वोटिंग प्रतिशत है उसमें कटौती हुई है। कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि जो मतदाता है वो काफी निराश थे, क्योंकि ना परिवर्तन की लहर थी और ना ही उम्मीद थी उन्हें कि विपक्ष जो है वो सत्ता में आ सकता है जो परिवर्तन के लिए वोट डाले। हालांकि देखना दिलचस्प होगा 8 तारीख को कि सौराष्ट्र और दक्षिण Gujarat, जहां पे 2017 में पाटीदार आंदोलन और दलित आंदोलन की वजह से ज्यादा से ज्यादा मतदान हुआ था, वहां पे इस बार के चुनाव में क्या नतीजा आता है। कैमरामैन अनिल जायसवाल के साथ गोपी घांगर, अहमदाबाद, आज तक।